ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer km sinha और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। मासिक rashifal और Singh लगन वाले जातकों का ये पूरा महीना कैसा बीतेगा, आइए हम इस वीडियो में समझते हैं। देखिए, इस वीडियो को प्रारंभ करूं इससे पहले बता दूं, जो मेरा प्रेडिक्शन होता है वो that is based on ascendant, लगन के आधार पे ही आपको चेक करना है। और अगर आपको लगन आपका नहीं पता है तो बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर एक चार्ट दिखाई दे रहा होगा, एक लेफ्ट हैंड साइड चार्ट दिखाई दे रहा है और उसके बगल में एक दूसरा चार्ट दिखाई दे रहा है। इन दोनों ही चार्ट में जो ये रेड सर्किल बना हुआ है, इसमें 5 नंबर लिखा है। ये एक्चुअली में जब महीने का पहला दिन है उस समय का चार्ट है और ये जब महीने का अंतिम दिन है उस दिन का चार्ट है। और जो प्लैनेट कलरफुल हुए हैं, जैसे आप यहाँ पर सूर्य देखिएगा कलरफुल है, मंगल कलरफुल है, जुपिटर कलरफुल है, लेकिन शनि को कलर नहीं दिया गया, राहु को, केतु को कलर नहीं दिया गया, क्योंकि इनका राशि परिवर्तन नहीं हो रहा है। इस महीने जो सबसे महत्वपूर्ण है, 5 ग्रहों का राशि परिवर्तन हो रहा है। जनरली 3 ग्रहों का राशि परिवर्तन तो हमेशा होता है, लेकिन 5 ग्रहों का राशि परिवर्तन हो रहा है, जिसमें सूर्य का भी राशि परिवर्तन होगा, मंगल का भी राशि परिवर्तन होगा, बुध का भी होगा, शुक्र का भी होगा, बृहस्पति का भी होगा। और चंद्रमा का नक्षत्र परिवर्तन डेली होता है, राशि परिवर्तन 2.25 दिन में लगभग हो जाता है। उसको मैंने इस वीडियो में हाईलाइट चंद्रमा पर नहीं किया है। अब देखते हैं कि ये पूरा महीना कैसा बीतेगा Singh लगन वाले जातकों पर, पूरा September का मंथ। तो इसको यहाँ पर सबसे पहले आपके एसेंडेंट की बात करते हैं, लग्नेश की बात करते हैं। देखिए, आप Singh लगन है तो Singh लगन वाले वैसे भी शेर कहा जाता है। Singh लगन वाले जनरली क्योंकि राजा का लगन है, सूर्य का लगन है, आपकी बॉडी सूर्य देव से बनी हुई है और इस समय गोचर में 17 September तक सूर्य जो है लगन में ही रहेंगे। तो सबसे पहला जो ट्रांजिशन होगा वो 6 September को शुक्र का और 6 September को मंगल का ट्रांजिशन होगा। देखिए, सूर्य जब तक आपके लगन में बैठे हुए हैं, जो कि 17 September तक रहेंगे और उसके बाद ये लगन से द्वितीय में चले जाएंगे, तो जब तक ये लगन में बैठे हैं पति पत्नी के बीच में तनाव की स्थिति रहेगी। जब आप बात करेंगे, वाणी बात करते समय आपको बेहद सावधानी बरतनी है, नहीं तो आपको परेशानी उत्पन्न हो सकती है। क्योंकि यहाँ पर जो सूर्य देव है, एक तो सेपरेटिंग प्लेनेट है, लग्नेश ज़रूर है, धन की पूर्ति ज़रूर कर देंगे। धन से रिलेटेड बहुत ज़्यादा मुझे परेशानी नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन परेशानी मुझे क्या दिखाई दे रही है, सूर्य जब भी द्वितीय भाव में रहते हैं, अष्टम को देखेंगे और अष्टम को देखने के कारण कुछ एक्सीडेंट के योग भी बन सकते हैं, इसलिए वाहन चलाते समय आपको बेहद सावधानी बरतनी चाहिए, जिससे कोई नकारात्मक प्रभाव कम से कम ना हो। और आदित्य हृदय स्रोत का पाठ कीजिए, इससे भी, क्योंकि आपके लगन लॉर्ड है और प्रत्येक Singh लगन वाले जातकों को मैं ये हमेशा रिकमेंड करूंगा कि आदित्य हृदय स्रोत का पाठ कीजिए और संडे को सूर्योदय से ठीक 2 घंटे के अंदर तक आप कर लीजिए, सूर्य के होरा में कर लीजिए, तो काफ़ी अच्छा फल आपको मिलेगा। इसके अलावा जो राशि परिवर्तन हो रहा है, पहला राशि परिवर्तन 6 सितंबर को शुक्र का हो रहा है और शुक्र जो है तुला में जा रहे हैं। देखिए शुक्र यहाँ पर आपको दिख रहा है कि अपनी नीच राशि में बुध के साथ नीचभंग राजयोग बनाए, लेकिन अभी ये शुक्र यहाँ पर जाएंगे। बुध तो 22 यानी 22 सितंबर को आएंगे, लेकिन यहाँ पर शुक्र पहुँच जाएंगे और काफ़ी दिन तक अकेले रहेंगे। मालव्य नाम का पंच महापुरुष योग बनाएंगे और आपके, हालांकि देखिए लग्नेश के शत्रु ज़रूर हैं और ये कर्म स्थान का मालिक होकर मेहनत में जा रहे हैं और यहाँ पर शत्रु आपके मान, पद और प्रतिष्ठा में हानि पहुँचाने का पूरा प्रयत्न करेंगे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा कर नहीं पाएंगे निगेटिविटी। उसका रीज़न है क्योंकि शुक्र ग्रह स्वगृही होगा और जब ये स्वगृही होगा तो परेशानी ज़्यादा नहीं उठानी पड़ेगी, लेकिन फिर भी थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। मंगल जो होंगे वो सीधा आपके गले में पहुंच जाएंगे और गले में जब मंगल पहुंचते हैं तो कहा जाता है जब आदमी बोलता है तो उसके मुंह से क्या निकलता है उसको खुद भी पता नहीं चलता है, इसलिए वाणी पर संयम रखना। अगर एक हेडिंग मुझे इस थंबनेल बनाना हो इस पूरे वीडियो का तो मैं यही बनाऊंगा, वाणी पर नियंत्रण रख के। इस पूरे महीने वाणी पर अगर नियंत्रण नहीं रखेंगे तो परेशानी ज़्यादा हो जाएगी और धन जो आने वाला था उसमें भी रुकावट आ जाएगा। अदरवाइज़ चीज़ें जो है ठीक जाएगी जैसा कि मैंने एनालिसिस किया है। और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका हेल्थ कैसा होगा, धन कैसा रहेगा, कार्य स्थल कैसा रहेगा, कार्य व्यवसाय की स्थिति कैसी रहेगी, प्रेम प्रसंग, शिक्षा और यात्राओं का क्या योग बनेगा। तो जो पुराने व्यूअर सब्सक्राइबर उनको तो पता है, जो नए व्यूअर और सब्सक्राइबर हैं वो तरीका समझ लीजिए मैं किस तरीके से इसको समझाता हूँ। अभी जो केतु यहाँ पर बैठा हुआ है फोर्थ हाउस में, ये केतु आपके माता के स्वास्थ्य में भी परेशानी दे रहा है और ख़ुद अस्पताल को भी देख रहा है, तो माता के स्वास्थ्य में परेशानी देना और लंग्स को इन्फेक्ट कर देना, ये भी ऐसा हो सकता है। उसका दो रीज़न है। देखिए मंगल जो है यहाँ पर पहुँच जाएगा, यानी सुख स्थान का मालिक जो है वो धन स्थान पर पहुँचेगा। लेकिन यहाँ पर केतु जो कहा जाता है, केतु मंगल की परछाई होती है। केतु की जो नवम दृष्टि पड़ रही है खुद अस्पतालों के खर्च पे पड़ रही है। कुछ ये कह सकते हैं कि पैसे के पॉइंट ऑफ व्यू से तो खुश आपको ये कर देगा, पैसा कहीं ना कहीं से अरेंजमेंट तो कर देगा, लेकिन वाणी उग्र हो सकती है। और मंगल द्वितीय स्थान पर बैठ के जब अष्टम को देखेगा तो थोड़े एक्सीडेंट के चांसेस भी गोचर में बनाएगा। गाड़ी या वाहन चलाते समय विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। एक्सीडेंट होने के लिए ज़रूरी नहीं है कि वाहन से ही हो, आप रास्ते में चलते समय भी एक्सीडेंट हो सकता है। ध्यान देकर सावधानी पूर्वक काम कीजिए और आदित्य हृदय स्रोत का पाठ आपको हमेशा करते रहना चाहिए Singh लगन वाले जातकों के लिए। इसके अलावा जो मेजर चेंजिंग हो रहा है वो बुध का हो रहा है। बुध अभी अपने उच्च राशि में है, अब ये शुक्र देव के राशि में चला जाएगा। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि धन का मालिक होकर मेहनत में चला जाएगा। तो 22 सितंबर के बाद जो धन जो आसानी से आपको दिखाई दे रहा था आ रहा है, अब वही धन लाने के लिए आपको काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा जो Singh लगन वाले जातक हैं, क्योंकि इनकम का भी मालिक है और धन का भी मालिक है, दोनों मेहनत में चला जाएगा। तो इनकम के लिए भी मेहनत करना पड़ेगा, धन के लिए भी मेहनत करना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं दिखाई दे रहा है। इसके अलावा जो बृहस्पति देव हैं वो शनि के साथ यहाँ पर रोग में चले जाएंगे, तो स्टमक से रिलेटेड परेशानी, उदर संबंधित पीड़ाएँ होना, लीवर में संबंधित कुछ परेशानी उत्पन्न हो जाए, और जिनके लीवर फैटी हैं उनको बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि लीवर से संबंधित परेशानियां कुछ ना कुछ ये गोचर में करेगा ही करेगा। अब हम देखते हैं कि क्या रिजल्ट रहता है, आपका हेल्थ मीटर क्या कहता है, आपका मनी मीटर क्या कहता है। सारे को मीटर के हिसाब से मैं अपने वीडियो में बताता हूँ। तो स्वास्थ्य का जो मीटर है वो एवरेज से थोड़ा सा कमज़ोर मुझे दिखाई दे रहा है, और ये वही बृहस्पति का जब राशि परिवर्तन होगा तब जाकर उदर संबंधित पीड़ा हो जाएगा, क्योंकि बृहस्पति देव देखिए उदर के मालिक हैं और खुद रोग में जा रहे हैं, तो उदर से संबंधित रोग उत्पन्न हो सकता है। और साथ में यहाँ पर उदर से संबंधित रोग आपको परेशान कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे बैठ के अस्पताल के खर्च को भी देखेगा। तो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से जब बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा 14 सितंबर को, उसके बाद आपको विशेष ध्यान यहाँ पर देना चाहिए। इसके बाद धन के मीटर को चेक किया जाए। देखिए धन का जो मीटर आपको दिखाई दे रहा है वो आपको औसत से काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है धन से संबंधित कोई बहुत विशेष परेशानी नहीं होगी। और ऑलरेडी मैं पहले भी बताया था कैलकुलेशन में, 22 सितंबर को जो धन का मालिक है मेहनत में जाएगा, तो मेहनत आपको काफ़ी करवाएगा।
तो यहाँ पर मेहनत करने के लिए रेडी हो जाएगा 22 सितंबर के बाद। और सूर्य जैसे ही राशि परिवर्तन करके यहाँ पे जाएंगे, परिवार से थोड़ा दूर करा देंगे आपको, या आपके जीवन साथी से कुछ विवाद करा सकते हैं। तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा, नहीं तो परेशानियाँ बढ़ सकती है। तो मनी के लिए यानी धन या फाइनेंस संबंधित कोई बहुत ज़्यादा निगेटिविटी मैं नहीं देख पा रहा हूँ। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में देखिए बहुत ही शानदार यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कार्य का जो मालिक है वो खुद नेम और फेम में जा रहा है, यानी आपके मान पद प्रतिष्ठा में जा रहा है। लेकिन लग्नेश का एंटी हो रहा है, तो शत्रु यहाँ पर चाहेंगे कि आपके मान पद और प्रतिष्ठा को कम करें, लेकिन आपका जो शुक्र है, जो धन, जो 10th house का मालिक है, वो खुद आपके नेम फेम में पहुंच जा रहा है, स्वगृही है, इसलिए इतना ज़्यादा ये परेशान नहीं करेगा। तो कार्य स्थल पर आपको पदोन्नति की भी संभावना दिख रही है और अकस्मात नेम फेम बढ़ जाए ऐसा मैं चेक कर पा रहा हूँ। जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनके बिजनेस पार्टनर के किसी के स्वास्थ्य में गिरावट चिंता का कारण बन सकता है, लेकिन कोई व्यापारिक डील यहाँ पर साइन होगा। जो लोग शेयर सट्टा लॉटरी से जुड़े हुए हैं उनको इस महीने बिल्कुल इससे एकदम दूर रहना चाहिए, नहीं तो अचानक बहुत ज़्यादा मेजर लॉसेज हो सकते हैं। और डिस्क्लेमर मैं बता दूं कि ये गोचर का परिणाम है। हर लगन वाले जातकों का लगन के रिस्पेक्ट में ग्रह सेम रहेंगे, लेकिन आपकी लगन कुंडली अलग होगी। तो अगर पूर्ण विश्लेषण अगर आपको कराना हो तो फिर आप कुंडली, आप अपॉइंटमेंट लेकर ही कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। और मैं अलग अलग सिटीज़ में भी आ रहा हूँ, ऊपर स्क्रॉल करता हुआ दिख रहा होगा, गोरखपुर में भी मैं अवेलेबल हूँ। इसके अलावा गोरखपुर से मैं निकल के फिर राजकोट जाऊंगा। पहली बार मैं राजकोट आ रहा हूँ गुजरात में, और वहाँ पर अवेलेबल रहूँगा। इसके बाद मुंबई में अपने कॉरपोरेट सेंटर पे अवेलेबल रहूँगा। हैदराबाद, बैंगलोर ऑलरेडी हो चुका हूँ तो बैंगलोर दोबारा अभी नहीं आ रहा हूँ। हैदराबाद के बाद भुवनेश्वर जाऊँगा, फिर कोलकाता जाऊँगा और पटना और फिर लखनऊ। देखिए बार बार मैं इतना ट्रैवलिंग क्यों करता हूँ, क्योंकि मैं जिनको कंसल्टेशन देता हूँ उनसे मैं ज़रूर मिलना चाहता हूँ कि जो मैंने बताया वो आपके लिए सत्य हुआ या नहीं हुआ, उसको चेक करना ज़रूरी होता है। और पर्सनल कंसल्टेशन में सामने बैठकर कंसल्टेशन लेना और टेलीफोन पे लेना, दोनों में अंतर थोड़ा पड़ ही जाता है। तो ये जो लोग पर्सनल कंसल्टेशन लेते हैं वो ज़्यादा आपको आसानी से बता सकते हैं। फिलहाल कार्य व्यवसाय के लिए एक बड़ा बिजनेस डील होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन शेयर सट्टा से बिल्कुल दूर रहिए। शिक्षा का मालिक रोग में जा रहा है और अस्पताल के खर्च को देख रहा है। शिक्षा पर अनायास खर्च होना, उधर संबंधित परेशानी होना, जिसके कारण जो होगा मन आपका पढ़ाई के लिए केंद्रित नहीं हो पाएगा। तो पढ़ाई के लिए आपको काफ़ी मेहनत करनी, क्योंकि स्पीडोमीटर, शिक्षा का स्पीडोमीटर अगर इतना दिख रहा है तो मैं आपको रियली बताऊं कि पढ़ाई से संबंधित कुछ मानसिक तनाव भी हो सकता है, और विशेष रूप से जो लोग विदेश, क्योंकि पढ़ाई का मालिक जो है वो विदेश को देख रहा है, तो पढ़ाई के लिए विदेश की तरफ तो आपको ले जा सकता है। जो लोग GRE GMAT की तैयारी कर रहे हैं उनको सक्सेस यहाँ पे दे सकता है, लेकिन शनि के साथ बैठा है तो वो डिले कर देगा, डेट चेंज हो सकता है, आपको हो सकता है डेट मिल जाए फिर बाद में वो चेंज हो जाए, ऐसी चीज़ें भी गोचर में दिख रहा है। क्योंकि ये यहाँ पर शनि के साथ जो भी ग्रह बैठता है वो अपने शुभ फल या अशुभ फल में वो देरी कर देता है। अब प्रेम प्रसंग और यात्राओं के लिए देखते हैं। देखिए, प्रेम प्रसंग तो आपका बढ़ा चढ़ा रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और प्रेम प्रसंग का जो कारक है वो शुक्र भी है, वो भी मालव्य योग बना रहा है, तो प्रेम प्रसंग तो अच्छा चलेगा, लेकिन खर्चों की अधिकता भी यहाँ पर बनेगी और यात्राएं जो होंगी वो आंशिक रूप से कार्य को लेकर हो सकती है और बहुत ज़्यादा लंबी दूरी की यात्रा अभी आपको नहीं करना चाहिए। थोड़ी यात्राएं ज़रूर Singh लगन वाले जातकों की होगी और इन यात्राओं से लाभ ही आपको मिलेगा, नुकसान कहीं पर भी मैं नहीं देख पा रहा हूँ। तो ये था पूरा Singh लगन वाले जातकों का सितंबर महीना कैसा बीतेगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं astrologer km sinha. ओम नमः शिवाय।